आज हम बात करेंगे आजाद भारत से आत्म निर्भर बनते नए भारत की धुआ उड़ाती छुक छुक करती ट्रेनों से लेकर आधुनिक भारत की तेज फर्राटा भरती वंदे भारत एक्स्प्रेस तक की महज 9 से 10 साल पहले तक क्या किसी ने सोचा था कि कभी भारत में वर्ल्ड क्लास स्टेशन होंगी क्या कभी भारत में भी विदेशों की तरह सपनों की रेल होगी नहीं न लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये सपना देखा और बदल डाली भारती रेल की तस्वीर और तक्दीर और इसी कड़ी में देश की पहली स्वदेशी सेमी हाइस्पीड ट्रेन की शुरुवात की वंदे भारत 15 फरवरी 2019 को देश में पहली वंदे भारत ट्रेन दिल्ली से वारानसी के बीच चलाई गई और देखते ही देखते देश के हर कोने को वंदे भारत ट्रेने जोड रही है वंदे भारत की एक्स्प्रेस इंडिया की फर्स्ट, आलवेज फर्स्ट की भावना समर्द करती है मुझे खुसी है कि वंदे भारत ट्रेन, काजविकास, आधुनिकता, स्थीरता और आत्मंदिर भरता का परियाय बन चुकी है आज की वंदे भारत की यात्रा, कल हमें विक्सित भारत की यात्रा की और ले जाएगी आज वंदे भारत ट्रेन, विश्व में आत्म निर्भर भारत की पहचान है और आज एक साथ नौ वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेनों के शुभारंभ का एतिहासिक अवसर आया है। ये वंदे भारत ट्रेने अम्रित काल में नए भारत के नए जोश, नए उत्साह और नए उमंग की प्रतीक हैं। ये नौ ट्रेने बुदैपूर से जैपूर, तिरुनल वेली से चेन्नाई, हाइद्रबाद से बेंगुलुरू, विजयवाणा से चेन्नाई, पटना से हावडा, कासरगोड से तिरुवनंथ पुरम, रावर्खेला से पुरी, राची से हावडा और जामनगर से एहमदाबाद के बीच संचालित होंगी। इन नौ वंदे भारत ट्रेनों में पहले की तुल्ला में अधिक आरामदायक सीटें, बेहतर एस्थेटिक्स, बेहतर लाइटिंग, सीट के नीचे चारजिंग पॉइंट का बेहतर प्लेस्मेंट, साथ ही कई अन्य सुविधाओं को भी अपग् कराएंगी। 11 राज्यों में परियतन एवं आर्थिक सामाजिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसरों का स्रिजन होगा। इन ट्रेनों से देशवासियों के लिए अपनी संस्कृति, विरासत और धार्मिक स्थलों के बा अधिक यात्री इन अत्याधुनिक ट्रेनों में सफर कर चुके हैं। अम्रितकाल में वंदे भारत ट्रेने, 140 करोड देशवासियों के सपनों का नया भारत गढ़ने में एहम योगदान दे रही है। जय हैं।